हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel jeet technicaleducation में। सबसे पहले सभी मित्रों को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ADC यानी कि Allahabad degree college की नई कट ऑफ के बारे में, जो कि आपकी जो counselling होनी है वो सत्रह तारीख यानी कि सत्रह नवंबर 2020 को उसकी counselling प्रक्रिया जो है शुरू होगी। तो हम उसके कट ऑफ के बारे में बात करेंगे, जिसमें कि आपके बीए, bsc और bcom की कट ऑफ निकल के आई, जो कि तेरह तारीख को ही रिलीज कर दी गई इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि यानी कि कितने नंबर तक के स्टूडेंट उस counselling प्रक्रिया में प्रतिभाग ले सकते हैं। उसमें आपको counselling करवाने के लिए आपको जो है वहाँ पे कैंपस में जाना होगा। वहाँ पे जो भी डॉक्यूमेंट हैं आपको उसी कट यानी कि पीडीएफ में बता दिया गया है, सारी जानकारी जो लिस्ट जारी की गई है, आप उन सारे डॉक्यूमेंट के साथ जाके अपना प्रवेश वहाँ पे सुनिश्चित कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं, क्या है पूरी जानकारी। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि Allahabad degree college की तरफ से दिनांक तेरह ग्यारह दो हज़ार बीस को जो कट ऑफ जारी की गई है, जिसकी की जो counselling प्रक्रिया है आपको ये सत्रह तारीख की इसकी counselling कराई जाएगी, यानी कि जो भी एडमिशन का प्रोसेस होगा ये सत्रह तारीख को फुलफिल कराया जाएगा। तो हम इसके बारे में आपको बता देते हैं कि यानी कि बीए, bsc, bcom की जो कट ऑफ गई है कितने नंबर तक गई है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कीडगंज परिसर की। तो अगर हम कीडगंज परिसर की बात करें तो सबसे पहले हम bcom की बात करते हैं। bcom प्रथम वर्ष ये केवल छात्र के लिए मैं बात कर रहा हूँ, बॉयज़ के लिए, जिनके भी मार्क्स 150 यानी कि 150 या फिर उससे अधिक हैं, सभी कैटेगरी के जो है स्टूडेंट जो है counselling प्रक्रिया में सम्मिलित हो सकते हैं। बाकी जो है एसटी कैटेगरी के सभी स्टूडेंट जो है शामिल हो सकते हैं। और जो आपका डेट है सत्रह ग्यारह दो हज़ार बीस, जिसे मैंने आपको पहले ही बता दिया। और रिपोर्टिंग टाइम जो है आपका वहाँ पे नौ बजे से लेके ग्यारह बजे के बीच में आपको वहाँ पे प्रेजेंट हो जाना है। बाकी आपका जो प्रवेश का समय है दस बजे से लेके बारह बजे तक जो है आपको प्रवेश दिया जाएगा। उसके बाद में हम बात कर लें bsc प्रथम वर्ष की, तो जो bsc प्रथम वर्ष की जो आपकी कट ऑफ है ये छात्र और छात्राओं दोनों के लिए है, कहने का मतलब गर्ल्स और बॉयज़ दोनों के लिए है। तो जिनके भी मार्क्स 143 यानी कि एक सौ तिरालीस या फिर उसके ऊपर हैं, सभी कैटेगरी के छात्र छात्राओं की बात हो रही है और सत्रह तारीख की counselling प्रक्रिया में शामिल हो सकते हैं। बाकी टाइमिंग आपका सेम ही है। उसके बाद हम बात कर लें बीए प्रथम वर्ष की, ये केवल बॉयज़ की मैं बात कर रहा हूँ। बीए प्रथम वर्ष में यहाँ पे आप लिस्ट में देख सकते हैं, बताया गया है केवल बॉयज़, जिनके भी मार्क्स 120 यानी कि अगर आपके मार्क्स 120 हैं, 120 या फिर उससे अधिक हैं, तो आप जो है Allahabad degree college में 17 तारीख को जो है counselling प्रक्रिया में शामिल हो सकते हैं। उसके बाद हम, हम बात कर लेते हैं जीरो रोड परिसर की। अगर हम जीरो रोड परिसर की बात करें तो सबसे पहले हम बात करते हैं bcom प्रथम वर्ष केवल ये छात्राओं के लिए है, ऊपर वाला जो था bcom की ये बॉयज़ की थी और नीचे वाला जो है ये गर्ल्स की है। तो ये केवल गर्ल्स की है जिनके भी मार्क्स एक सौ अट्ठावन यानी कि वन फिफ्टी एट या फिर उससे अधिक हैं, तो वो सत्रह तारीख की जो है काउंसलिंग प्रक्रिया में ADC में जाके शामिल हो सकते हैं। बाकी एसटी कैटेगरी के सभी स्टूडेंट जो है शामिल हो सकते हैं। उसके बाद हम बात कर लें बीए प्रथम वर्ष ये गर्ल्स के लिए है, ऊपर वाला ये बॉयज़ के लिए है, नीचे वाला ये गर्ल्स के लिए है। तो इसमें भी जो है कट ऑफ सेम ही गई है, 120 प्लस जिनके भी मार्क्स हैं तो जो है 17 तारीख की काउंसलिंग प्रक्रिया में जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अब हम बात कर लें कि आप अगर काउंसलिंग प्रक्रिया में शामिल होना चाहते हैं तो वहाँ पे आपको कौन-कौन से जो है दस्तावेज यानी कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेकर जाने हैं। ये पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी मिल जाएगा, आप वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं, हम डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ पे ज्वाइन करके ये पीडीएफ वहाँ से आप डाउनलोड करके पूरी जानकारी खुद से भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बताया गया है कि Allahabad degree college, उसके बाद लिखा है इलाहाबाद महाविद्यालय में बीए, bcom, bsc प्रथम वर्ष सत्र 2020 का प्रवेश कार्य प्रारंभ हो गया है। प्रवेश के लिए इच्छुक सभी वर्ग के अभ्यर्थी जो इलाहाबाद विश्वविद्यालय की प्रवेश परीक्षा में सम्मिलित हुए थे, निम्नलिखित कार्यक्रम के अनुसार विश्वविद्यालय की ओर से निर्गत यूजीएटी परीक्षा 2020 का प्रवेश पत्र। तो अगर आप जो है ADC में यानी कि Allahabad degree college में, जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद का एफिलिएटेड कॉलेज है, अगर आप इसमें प्रवेश लेना चाहते हैं, आपके मार्क्स कम हैं, तो आप जो है ADC में जब आप जाएंगे तो आपको वहाँ पे जो है प्रवेश पत्र ले जाना होगा, जो कि आप इलाहाबाद यूनिवर्सिटी की जो एंट्रेंस एग्जाम में आप दिए थे, यानी कि जो आपने प्रवेश पत्र जो है लेके गए थे एग्जाम के लिए, तो आपको प्रवेश पत्र लेके जाना होगा। साथ में जो है इंटरमीडिएट का अंक पत्र और हाई स्कूल का अंक पत्र ले जाना होगा। साथ में जो है आपको प्रमाण पत्र दोनों को ले जाना है, यानी हाई स्कूल का भी और इंटरमीडिएट का। अगर एक में है तो आपको जो है केवल मार्कशीट ही ले जानी होगी, क्योंकि आपका प्रमाण पत्र उसी में जो है कॉम्बिनेशन करके रहता है। उसके बाद में S C, S T, O B C, E W S कोटे के लिए जो है जात प्रमाण पत्र, अगर आप एससी कैटेगरी के हैं, एसटी कैटेगरी के हैं या फिर ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के हैं, तो आपको जो है जात प्रमाण पत्र लेके जाना होगा। उसके बाद में यहाँ पे बताया गया है कि ईडब्ल्यूएस के प्रमाण पत्र की मूल एवं स्वप्रमाणित जो है छाया प्रति ले जानी होगी, यानी कि इसकी जो मूल प्रति ओरिजिनल कॉपी, साथ में इसकी जो फोटो कॉपी होगी उस पर आपको खुद से प्रमाणित करके ले जाना होगा। उसके आगे लिखा है कि नवीनतम छः माह के अंदर निर्गत की हुई है, यानी कि जो भी आपको ये सर्टिफिकेट ले जाने हैं जात से रिलेटेड, जो भी आपको आरक्षण से रिलेटेड, यानी कि जो भी ये डॉक्यूमेंट ले जाना हो, ये कम से कम यानी कि मैक्सिमम छः महीने से यानी कि पुराने नहीं होने चाहिए, छः महीने के अंदर के ही जो है डॉक्यूमेंट आपको ले जाना है। उसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ है वो आपको टीसी ले जानी होगी, जिसे ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट बोलते हैं। तो टीसी केवल जो है यानी कि उत्तर प्रदेश के ही स्टूडेंट को ले जाना है। अगर आप बाहर उत्तर प्रदेश से बाहर के हैं या फिर आप सीबीएसई बोर्ड के हैं या फिर आईसीएसई बोर्ड के हैं तो आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट लेके जाना होगा। और अगर आप यूपी से हैं तो जो है आप टीसी लेके चले जाएंगे, आपका काम टीसी से ही हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखा है, देख सकते हैं, सीबीएसई, आईसीएसई तथा उत्तर प्रदेश के बाहर के विद्यार्थियों के लिए जो है आपको यहाँ पे माइग्रेशन ले जाना होगा। और वह लिखा है चरित्र प्रमाण पत्र की जो है मूल प्रति भी जो है ले जाना होगा। आधार कार्ड की मूल प्रति तथा छाया प्रति, यानी कि आपको आधार कार्ड की ओरिजिनल कॉपी साथ में उसकी जो है फोटो कॉपी ले जानी होगी और साथ में चार रंगीन फोटो ले जाना होगा एक ही प्रकार की, यानी कि एक ही तरीके के चार फोटो होने चाहिए। ये नहीं कि आपको जो है अलग-अलग तरीके जो है चार फोटो लेने, आपको एक ही तरीके के चार फोटो साथ में जो है वह नाम पट्टिका, यानी कि आपको नीचे जो है नाम मेंशन करवा लेना है, फोटो के नीचे अपना नाम जो है एक पट्टी में जो है मेंशन करवा लेना है। इसी के साथ जो है आपको यानी कि प्रवेश के लिए जो है उपस्थित होना होगा। तो आप देख सकते हैं पूरी जानकारी इसमें बताई गई है। तो आप इसे क्लियरली अगर पढ़ना चाहते हैं तो आप इस पीडीएफ को डाउनलोड करके आप खुद से पढ़ सकते हैं। अगर फिर भी कहीं पर भी आपको डाउट लगता है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसकी जो भी यानी कि नेक्स्ट कट ऑफ फिर जारी की जाएगी तो आप मेरे चैनल पर बने रहिएगा। जैसे ही नेक्स्ट कट ऑफ आएगी Allahabad degree college की, क्योंकि अभी जो इसकी कट ऑफ है और ज़्यादा डाउन जाएगी, तो आपको नेक्स्ट कट ऑफ आते ही जो है इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। तो I hope ये वीडियो आप लोगों को ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही अपने फ्रेंडों के साथ शेयर कर दें। Thank you.